हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ व्हाट्सअप के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। व्हाट्सअप का एक लेटेस्ट नया फीचर आया है जो कि बीटा वर्जन में बहुत पहले ही आ चुका था, पर अब डेफिनेटली व्हाट्सअप के ऑल वर्जन पे आ चुका है, बोले तो नॉर्मल वर्जन पे आ चुका है। तो अगर आप नॉर्मल यूजर हैं तो आपको भी ये अपडेट मिलने वाला है और ये फीचर मिलने वाला है। दोस्तों ये फीचर है किस काम का, उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों होता क्या है, आपके मोबाइल में कुछ ऐसे कॉन्टैक्ट्स होते हैं जो आपको परमानेंट मैसेज भेजते रहते हैं, चाहे लाइक बोल सकते हैं आप गुड मॉर्निंग का, या कोई भी ऐसे मैसेज भेजते रहते हैं आपको। आप उनको ब्लॉक भी नहीं कर सकते क्योंकि आपके कुछ पहचान के होते हैं, आप ना ब्लॉक कर पाते हैं उनको, ना ही वहाँ से डिलीट कर पाते हैं। तो वो मैसेज आपको बार बार इग्नोर करते हैं, बार बार मैसेज की नोटिफिकेशन आती रहती है। तो एक उस चीज़ को बोल सकते हैं। और दूसरा, अगर कोई ग्रुप आपके पास ऐड है जो कि अनवांटेड ग्रुप होता है, मान लीजिए कोई ऐसे ग्रुप होते हैं जिसको आप डिलीट भी नहीं करना चाहते ग्रुप को, और ग्रुप छोड़ना भी नहीं चाहते और ग्रुप रखना भी चाहते हैं, फिर भी क्या होता है ग्रुप में बार बार मैसेज आते रहते हैं तो आप इरीटेट होते रहते हैं। तो ये अपडेट खास उस चीज़ के लिए जो कि दो मैंने आपको बताया, कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप। आप क्या कर सकते हैं, उस कॉन्टैक्ट पर्सन को या एक पर्टिकुलर पर्सन को या आप कोई से भी ग्रुप को परमानेंट always mute कर सकते हैं। मतलब कोई भी उसमें मैसेज आएगा या कुछ भी फोटोज वीडियो कुछ भी आएगा तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। जैसे ही आप व्हाट्सअप ऑन करेंगे तो वहाँ आपको मिल जाएगा आपका पेंडिंग में रीड। उससे क्या होगा, कहीं अगर आप कुछ काम वाम कर रहे हैं तो आपको बार बार इरिटेट नहीं होगा क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं होगा। तो वो फीचर आया है, ये रोल आउट हो चुका है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों ये ऑप्शन कैसे मिलेगा और कैसे आप इसको इनेबल कर पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के व्हाट्सअप कर लेना अपडेट। अपडेट करने के बाद आपको जैसे यहाँ पर व्हाट्सअप खोलेंगे, व्हाट्सअप खोलने के बाद आपको देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन मिलने वाले हैं ऐसे। सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ कॉन्टैक्ट को लेके। अगर आपको देख सकते हैं ये मेरा कॉन्टैक्ट, मेरा पर्सनल नंबर का कॉन्टैक्ट है। अगर ये कॉन्टैक्ट आपको बार बार मैसेज कर रहा है या कुछ भी ऐसे इरिटेशन कर रहा है, आप चाहते हैं कि उसको म्यूट कर दूं ताकि इसकी नोटिफिकेशन की ट्यून मेरे को कोई सुनाई ना दे, मेरे को नोटिफिकेशन ना सुनाई दे, कोई मैसेज होगा मैं बाद में रीड कर सकता हूँ। तो आपको करना क्या है, उस बंदे को जिसको भी करना है उसको थोड़ी देर टैप करके रखेंगे तो ऊपर की तरफ आपको ऐसे ऑप्शन मिलने वाले हैं। ऊपर की तरफ आपको जाना है, यहाँ पर ये म्यूट का ऑप्शन जो मिल रहा है आपको जाना है इस म्यूट के ऑप्शन पर। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, eight hours, one week, always. जहाँ पर ऑलवेज लिखा है, यहाँ पर पहले वन ईयर लिखा था, ये अभी लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर ऑलवेज आने लगा है। तो आपको अगर यहाँ पर ऑलवेज कर देंगे तो कभी इसके नोटिफिकेशन बोले तो आपको कोई मैसेज भी नहीं आएगा और नोटिफिकेशन भी ऊपर कहीं नहीं दिखेगा। अगर आपको नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आपको सिर्फ यहाँ शो नोटिफिकेशन पे कर देंगे। इससे क्या होगा, बंदे का मैसेज तो आ जाएगा और नोटिफिकेशन में भी आपको दिख तो जाएगा, पर आपको कोई ट्यून नहीं आएगी, मतलब कोई आपको पर्सनल ऐसा कोई मैसेज आवाज़ नहीं आएगा कि आपको तुरंत खोल के देखना पड़े, इरिटेट नहीं होंगे। तो ये तो हो गया पहले कॉन्टैक्ट के लिए। आप एक तरीके से यहाँ से कर सकते हैं और दूसरे तरीके से अगर म्यूट करना चाहे तो आप यहाँ पर बंदे के उस पर क्लिक करेंगे, जाना आई के बटन पे। यहाँ पर जाने के बाद आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको यहाँ पर दिख रहा है म्यूट नोटिफिकेशन ऑलवेज यहाँ पर सेट दिख रहा है और डिफॉल्ट में यहाँ पर ऑलवेज है। आप यहाँ पर वापस क्लिक करके इसको मॉडिफाई करना चाहे तो मॉडिफाई कर सकते हैं, हटाना चाहे तो यहाँ से हटा सकते हैं।
ये तो हो गया कॉन्टैक्ट के लिए। और अगर आप किसी ग्रुप को करना चाहते हैं उसके लिए भी लाइक ये मेरे जो ग्रुप है आप देख रहे हैं दो ग्रुप्स हैं, ये बार बार मुझे इरिटेट कर रहे हैं मैसेज करके, तो मुझे उनको हटाना है। इसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, यहाँ से क्लिक करूँगा और यहाँ पर वापस एट आवर्स और सो नोटिफिकेशन हटा दूंगा कि मुझे इनकी नोटिफिकेशन नहीं देखनी है, बट मैसेज आते रहेंगे, तो मैं इसको कर दूंगा ओके। ये चीज़ सेम दूसरे पे करना है तो यहाँ जाएंगे, यहाँ जाएंगे और ऐसे यहाँ पर करके इनेबल कर लेंगे। तो ऐसे आसानी से बहुत काम का फीचर है, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। लोग, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, अनवांटेड ग्रुप्स होते हैं या मैसेज में गुड मॉर्निंग गुड नाइट पता नहीं क्या क्या मैसेज भेजते रहते हैं, तो उससे इरिटेट बचने के लिए बहुत काम का फीचर है। और अगर आप अपने आप इसको म्यूट कर लिया, आप इसको अनम्यूट कैसे करेंगे? आप चाहते हैं जैसे ये मेरी चैट है, मैं इसको अनम्यूट करना चाहूँ, इसके लिए वापस इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे अब स्पीकर का ऑप्शन दिख रहा है आपको, बस सिंपल इस पर क्लिक करेंगे तो अब ये अनम्यूट हो गया। अब जो भी मैसेज आएंगे नोटिफिकेशन आपको वहाँ पर मिल जाएगी ट्यून के साथ, और नोटिफिकेशन पैनल पे भी आपको ये मिल जाएगा। तो ग्रुप को भी आप सिंपल यहाँ दबा के रखेंगे और यहाँ पर कर देंगे तो ये अनम्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट था व्हाट्सअप की तरफ से मैंने आपको बताया, तो thank you दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा।